हेलो एवरीवन, तो आज मैं आपके लिए फिर से ऐसा ज़बरदस्त नाश्ता लेकर आई हूँ जिसे बनाने के लिए सिर्फ और सिर्फ 5 मिनट लगते हैं। जी हाँ, आज हम बनाएंगे instant dosa, लेकिन बनाएंगे ब्रेड से, जिससे कि ये बहुत ही क्रिस्पी, करारा और बहुत ही ज़बरदस्त बनता है। तो चलिए इस recipe को देख लेते हैं।
तो डोसा बनाने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ पर लेना है ब्रेड स्लाइसेस। मैंने यहाँ पर वाइट ब्रेड ली है जो कि 7 से 8 स्लाइसेस हैं। आप ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं और इन्हें तोड़कर हमें डालना है ग्राइंडर जार में, क्योंकि हमें इसे पहले पीस लेना है। तो सारे ब्रेड स्लाइसेस को हमें अच्छे से तोड़कर इसमें डालकर इसे ग्राइंड करना है। तो आप देख सकते हैं हमने इसे अच्छे से ग्राइंड कर लिया है और अब हम इसमें बाकी की चीज़ें डालेंगे। तो मैं यहाँ पर डाल रही हूँ 1 कप सूजी। आप यहाँ पर बारीक या मोटी कोई भी सूजी ले सकते हैं। साथ ही डालेंगे आधा कप दही। दही ज़रूर डालिएगा, टेस्ट बहुत अच्छा आता है इस डोसे में। अब डालेंगे 1.5 कप गर्म पानी। जी हाँ, आपको गर्म पानी ही डालना है, तभी सूजी जल्दी से भीगेगी और जल्दी से ग्राइंड भी होगी। तो 1.5 कप हमने पानी डाल दिया है। साथ ही इसमें डालेंगे हम नमक। नमक हमारे स्वाद अनुसार डालना है। और अब हमें इसे अच्छे से स्मूथ पेस्ट होने तक ग्राइंड करना है। जैसे ये ग्राइंड होगा हमें इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेना है। तो ये देखिए, ये अच्छे से ग्राइंड हो चुका है और बिल्कुल डोसे के बैटर की तरह ये दिख रहा है। मैं आपको इसे दिखाती हूँ कि ये कितने अच्छे से पेस्ट इसका बना है, लेकिन बैटर जो है वो थोड़ा सा थिक है। तो मैं इसमें आधे कप के करीब पानी और डाल रही हूँ। तो टोटल हमने इसमें डाला है 2 कप पानी। 1.5 कप पानी हमने ग्राइंडर जार में डाला था और आधा कप पानी हमने इसमें डाला है। और ये पानी जो हमने डाला है वो ठंडा पानी है, गर्म पानी नहीं है। तो देखिए, अब हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट है। अब इसमें डालेंगे हम हाफ टी स्पून baking soda. जी हाँ, इसमें baking soda डालेंगे तभी इसमें अच्छे से एरिएशन होगी, जो बैटर है वो थोड़ा सा फूलेगा और बिल्कुल बाज़ार जैसा डोसा ये बनकर तैयार होगा। तो हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि जो सोडा है वो अच्छे से इस बैटर में मिक्स हो जाए और इसका जो एरिएशन है वो फटाफट दिखना शुरू हो जाए। तो मैं आपको नज़दीक से भी दिखाती हूँ कि बैटर कितना फूल चुका है और इसके अंदर बहुत ही अच्छे, अ, बबल्स बन चुके हैं जो हमारे डो-, डोसे को बहुत ही ज़्यादा जालीदार बनाएंगे। तो चलिए मैं आपको थोड़ा सा जूम करके दिखाती हूँ कि बैटर में बहुत अच्छी एरिएशन आ चुकी है। और अब हम इसका डोसा बनाना शुरू करेंगे। 5 मिनट में ही ये बैटर बन जाता है और आप फटाफट सुबह के समय ये नाश्ता बना सकते हैं। तो यहाँ पर आपको ले लेना है एक नॉन स्टिक तवा और इसे पहले आपको ग्रीस करके इस पर पानी छिड़क कर इसे पोंछ लेना है। इससे तवे का टेम्परेचर बिल्कुल नॉर्मल हो जाएगा, जिससे डोसा का बैटर अच्छे से फैलेगा। ये स्टेप हर बार करना है आपको और तभी आपके डोसे परफेक्टली बनकर तैयार होंगे। इसकी सारी जानकारी मैंने पिछले वीडियो में दी थी कि आपको डोसा डालते वक्त किन किन बातों का ध्यान रखना है। तो चलिए अब मैं आपको डोसा डालकर दिखा रही हूँ। बहुत आसानी से ये बन जाता है और जितना बड़ा तवा है मैंने उतना बड़ा डोसा बनाया है। अब इसके ऊपर मैंने थोड़ा सा बटर डाला है, आप तेल या घी भी डाल सकते हैं। और साथ ही मैं इसके ऊपर थोड़ा सा गन पाउडर भी डालूंगी। अगर आपके पास नहीं है तो कोई बात नहीं, आप इसके बिना भी इसे बना सकते हैं, लेकिन डालने से बिल्कुल बाज़ार जैसा ये बनकर तैयार होता है। और ये गन पाउडर की रेसिपी मैंने पिछले हमारे अप्पम के वीडियो में दी है, आप देख सकते हैं। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ प्याज भी डाल रहे हैं, ये भी ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं डालना है तो आप स्किप कर सकते हैं। अब आपको इस डोसे को अच्छा करारा होने तक सेकना है। जी हाँ, आप इसे जितना सेकेंगे ये उतना ही ज़्यादा करारा होते जाएगा और बिल्कुल बाज़ार जैसा डोसा बनकर तैयार होगा। किसी को यकीन नहीं होगा कि ये ब्रेड से बना है, खाने में भी ये बहुत बहुत टेस्टी लगता है। तो चलिए अब मैं आपको एक दूसरा डोसा भी बनाकर दिखाती हूँ जो कि प्लेन है, ना ही हमने इसमें गन पाउडर डाला है और ना ही प्याज। आप देख सकते हैं ये कितना क्रिस्पी और कितना गोल्डन कलर का बना है। दोस्तों ये बहुत टेस्टी लगता है, आप इसे बनाकर ज़रूर देखिएगा। बिल्कुल पतले पतले क्रिस्पी करारे डोसे बनकर तैयार होते हैं। और आप तो मुझे ये कहेंगे कि आपका जो तवा है वो तो बहुत अच्छा है, इसके लिए आपके डोसे अच्छे बनते हैं। आपके मन में बहुत सारे डाउट्स होंगे, लेकिन मैं आपको आगे पुराने तवे पर भी ये डोसा बनाकर दिखाऊंगी जो कि बिल्कुल क्रिस्पी करारा और बहुत ही मज़ेदार बनेगा। तो पहले आप ये डोसा देख लीजिए और इसका जो करारापन है वो पहले आप देख लीजिए, उसके बाद मैं आपको मेरे पुराने तवे पर भी ये डोसा बना कर दिखाऊंगी। तो कहने वाली बात ये है कि आप कोई भी तवा ले सकते हैं और ये डोसा बना सकते हैं जो कि बहुत ही क्रिस्पी बनता है। ये आप देख ही सकते हैं ये कितना करारा बना है।
तो अब मेरे पास ये पुराना तवा है, आप देख सकते हैं ये कई साल पुराना है। इसे भी हम अब ग्रीस कर लेंगे क्योंकि मैं आपको इसमें भी बहुत ही क्रिस्पी करारा और बहुत ही पतला डोसा बनाकर दिखाऊंगी। तो ग्रीस करने के बाद हमने फिर से पानी के छींटे दिए और इसे पोंछ लिया है। और अब हम इसमें डालेंगे ये डोसे का बैटर और इसे हल्के हल्के हाथों से आपको फैलाना है। ये प्रोसेस आप सभी को पता है कि डोसा कैसे डाला जाता है। बस इसी तरीके से डालकर आपको इसे अच्छे तरीके से करारा होने तक सेकना है। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा ऊपर तेल भी लगा लिया है और अब मैं आपको दिखाती हूँ कि ये कितना पतला बना है। आप स्पैचुला के निशान इस पर क्लियरली देख सकते हैं, ये इतना पतला है, लेकिन हमें इस पर अच्छा ब्राउनिश कलर आने तक इसे सेकना है, तभी ये डोसे ज़्यादा करारे बनेंगे। तो अगर आपको सॉफ्ट डोसे खाने हैं तो आप इसे थोड़ा कम सेकें और ज़्यादा क्रिस्पी खाने हो तो इसे इस तरीके से करारा या फिर ब्राउनिश कलर आने तक सेकें। बहुत ही बढ़िया बनते हैं। दोस्तों ये रेसिपी आप जब बनाएंगे तो आपका ये फेवरेट नाश्ता बन जाएगा और झटपट ये सुबह के समय बहुत ही जल्दी बनता है। तो आज की ये वीडियो आपके लिए थोड़ी भी हेल्पफुल लगी होगी तो इसे लाइक कीजिए, इसे शेयर कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें।